हलो दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर सैफ है और मैं यहाँ पे करोना सेंटर में जो आईस्यू है जिसे हम बोलते हैं कोविड आईस्यू उसका इंचार्ज हूँ एक तरह से और लास्ट नाइन तू टैन मन्स से मैं लगातार आईस्यू के मरीजों की देखरेक कर रहा हूं और इस पेशेंट ओपीडी के बेसिस पर कई बार कॉल करते हैं उनको भी जानकारी और उनके इलाच में लगातार अपना जोगदान लास्ट सिक्स टू सेवन मन्स से मैं दे रहा हूं तो यह वीडियो बनाने का मकसद जो है वो सिफ इतना है कि आप सब जैसा कि जानते हैं कि बहु पॉजिटिव हो गए हैं और जिनको माइल टू मॉडरेट सिम्टम है वो बड़े परिशान है कि कब सीवियर हो जाएंगे कब क्रिटिकल हो जाएंगे बहुत सारे मिस हैं मिसकॉंसेप्शन है तो मैं मैंने सोचाए कि बहुत सारे वीडियो में बनाऊंगा इस पर उन को लेकर और सेकेंड वे में क्या डिफ्रेंसिस हैं फर्स्ट वेव ओफ कोरोना के मुकाबले तो इन सब पे मैं अलग अलग वीडियो बनाऊंगा जानकारियों के लिए इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि कोविड-19 बिमारी से जैसे हो गई है पॉजिटिव हो गए माइ असिस्टिव हो जाते हैं तो स्रिफ रस दोवाईयों पे पूरी तरह से निरभर ना हूँ क्योंकि दोवाई एक चीज होती है डॉक्टर दे रहे हैं नर्सिस नर्सिस दे रही हैं इंजेक्शन पढ़ तैबलेट दे रहे हैं वह औलग चीज होगई उस पे हम इस वीडियो में बात नहीं करेंगे वो चीज़ों पर बात करेंगे आज जो करने से मैंने देखा है काफी सारे पिशेंट्स इस बिमारी के परभाव से और डैमेजस से जो बॉडी में डैमेज होते हैं इस बिमारी से उसे काफी हद तक बहार आ जाते हैं और बच जाते हैं उनकी कॉलिटी आफ लाइफ के काफी इंप्रूव हो जाती है तो यह टाइम टेस्टेड टेक्निक्स हैं और जिनको मैंने खुद एक्सपरियेंस किया है तो इसलिए मैंने यह सोचा वीडियो आपके सामने शेयर करूँ सबसे पहली चीज है कि कोरोना एक ऐसी सचाई है जिससे हमको दो-चार होना ही पड़ेगा आज नहीं तो कल हम पॉजटिव होंगे ही होंगे तो अगर आप पॉजटिव हो गए तो आप डरिये मत वो जस्ट 1% है तो 1% यानि कि आप उन 99 में हो सकते हैं लेकिन अगर आप डर गए तो आपका ये जो परसेंटेज है मॉटलेटी का काफी बढ़ सकता है इसलिए डॉक्टरों की सला मानना बहुत जरूरी है और उन डॉक्टरों की सला मानिये जो कोरोना के मरीजों को लगातार देख रहे हैं और उनको एक साल से एक्सपरटीज हो गया है काफी डेफिनेटली उनका जो एक्सपरियेंस है वो आपके काम जरूर आएगा तो डॉक्टरों की सला को आप लैटली ना ले और इस लड़ाई में हम डॉक्टर्स का आप साथने ब्राबर है तो सबसे पहली चीज है स्पारोमेटरी तो स्पारोमेटरी क्या होती है कि ये एक ऐसी बहुत ही सस्ती चीज है जिसको आप खरीज सकते हैं बड़े आराम से बाजारे मिल जाएगी ये स्पारोमेटर है ठीक है जो आप देख रहे हैं इसमें तीन बॉल्स होती है जिनको हम खीचते हैं जैसे इस पाइप के जरीए तो ये बॉल उठती है उपर तो एक हेल्दी जो व्यक्ति होता है वो तीनों बॉलों को खीच सकता है तीनों बॉल उठेंगी उपर अगर आपको कोविट पॉजिटिव सिम्टम आ गए और अगर आपका एक बार लंग्स जो है उसमें नियूमोनिया चला गया ठीक है यानि की कोविट नैटी नियूमोनिया हो गया और ऑक्सिजन लेविल घटने लग गया तो जो ऑक्सिजन लेविल घटेगा उसको उसकी जो स्पीड है घटने की तो काफी हद तक प्रिवेंट करता है यानि या ऑक्सिजन रेक्वार्बेंट को प्रिवेंट करने के लिए ये बहुत अच्छा एक बहुत अच्छी चीज है और इससे आपकी जो लंग की लंग्स की जो है जो capacity है उससे उसमें improvement होता है pneumonia एक ऐसी चीज है जिससे जो लंग्स के अंदर का जो खिचाओ है ठीक है तो collapse होने की जो propensity है वो काफी हद तक बढ़ जाती है तो सारे लंग के जो आपस के विलाई हो सब शिपकने लग जाते हैं तो लंग collapse होना शुरू हो जाता है और इसी तरह से oxygen जो है वो कम होनी शुरू हो जाती है बाडी के अंदर तो जो यह spirometry है इससे lungs expand होते हैं ठीक है और collapse होने से बच जाते हैं जिससे की आपकी जो oxygen concentration है बाडी में वो बराबर बनी रहती है काफी हद तक और हो सकता है कि आपको ventilator की भी बाद में जरूवत ना पड़े ठीक है तो यह आपको करना है और यह खरीद के रखना है अपने पास अगर आपको covid positive हो जाते हैं mild symptom हो जाता है और क्या पता कब moderate और कब severe symptom हो जाए तो इससे पहले ही आप इसो खरीद के अपने घर में रख लें और एक बार मालो आप hospitalized भी हो जाते हैं तो हम सारे patients को spirometry लाने की सला देते हैं और करने की सला देते हैं तो इसको करना एक art है और सबको आना चाहिए ठीक है इसलिए आप इससे रूबरू हो जाएं इसको खरीद के करना शुरू कर दें ठीक है इसको जब भी कोई viral disease होती है तो यह बहुत अपयोगी माना जाता है निमोनिया को निमोनिया के प्रभाव को कम करने के लिए तो आप क्या करिए कि अगर घर में आपके पास है तो बहुर अच्छी बात है आप इसको कर सकते हैं बिना इस electrical steamer के लेकिन यह चीज बहुत अच अच्छा एक चोड़ा सा जो है surface है जिसमें अपना आप मूह रखकर अराम से पूरी भाप अंदर तक ले सकते हैं इससे फाइदा क्या होता है इससे फाइदा यह होता है कि steam जो होता है इसकी जो specific heat है वो काफी हाई होती है ठीक है 536 किलो कलोरी के राउंड होती है तो यह specific heat से वाइरस का जो प्रभाव है वो तो कम होता है वाइरस किलो होते हैं और दूसरी चीज़ है कि जो लंग्स के अंदर mucosiliary movement होता है यानि कि जो respiratory tract होता है उसके अंदर एक cilia होते है ठीक है जिससे कि जो move करते है तो पूरा mucos layer जो है वो move करता है तो उस mucos layer को बनाये रखने में और ciliary movement को बनाये रखने में यह भाब काफी मदद कर और साथी साथ आपके जो जो वायू mark है यानि airways है ठीक है pipes होते है छोटे छोटे बहुती पतले पतले pipes होते है wind pipes होते है उसमें अगर mucos plug फंस गया है इसकी वज़े से बाद में हर दो घंटे में लेते रहें अगर आप kovid positive हो गए है और आपको mild to moderate disease हो गई है तो कम से कम आपके lungs जो है वो एकदम open रहेंगे तीसरी चीज है self proning तो जैसे कि आगर मान लीजे कि आपको oxygen का level 90% से नीचे लग रहा है कि saturation probe लगाने के बाद की 90% से नीचे जा रहा है आपक oxygen कम हो रहा है आपको लग रहा है कि कुछ तकलीफ हो रही है ठीक है कमजोरी सी लग रही है तो आप उल्टा लेटना शुरू कर दीजे ठीक है उल्टे लेटना यानि पेट के बल लेटने से क्या होता है कि आपके lungs के अंदर जो oxygen की capacity है oxygen की मात्रा है वो बढ़ने लग जाती है लंग का compliance जिसे हम बोलते हैं अपने medical भाशा में वो compliance इंप्रूव होता है तो और जो पीछे के parts होते हैं लंग से बहुत सारे areas होते हैं तो पीछे के areas होते हैं वो expand हो जाते हैं और उसके expansion से automatically oxygen का जो मात्रा है शरीर के अंदर वो बढ़नी शुरू हो जाती है ठीक है तो इसको करना बहुत जरूरी है कम से कम हर दो दो घंटे में 30-30 मिनट के लिए उल्टा लेटना अतियावश्यक है जिससे आपके lungs improve होंगे ठीक है तो अगर आपको even oxygen नहीं मिल पा रही है मानले जे time पर और आपका saturation drop हो रहा है तो आप इसे करना शुरू कर दीजे इससे बहु hospitalized हो जाते हैं किसी तरह की oxygen पर रहते हैं आपकी यह exercise बहुत कम आएगी और आपको आगे कोवीट से होने वाले जो lungs में damage होते हैं उससे को prevent करने में काफी साहता मिलेगी तो आप यह भी करना शुरू कर दीजे अब यह है लास्ट चीज, mobilization to chair, mobilization to chair मतलब कि आपको लगातार बिस्तर पर लेटना नहीं चाहिए दिन में at least उससे क्या होता है? लंग्स जो है वो collapse हो जाते हैं तो ज़ादा तर बैठे हैं अगर आप hospitalized हो गए हैं तो यह मत समझे कि आपको बस आराम करना है दिन भर रात भर ऐसा मत करिए रात सोने के लिए होती है, दिन काम करने के बहुत कमजोरी है बहुत पीट में दर्द है या फीवर है हम लेटे रहना चाहते हैं ठीक है आप लेटिये लेगिन अपना जो अनुपात है बैठने का ठीक है जतना आप कोशिश कर सकते हैं जितनी आपके अंदर इच्छा शक्ती है उसको collect करके उसको लगा के आप जतना जादा जादा बैठी है ठीक है उस एक हफते के अंदर जिसमें आप कोविट पॉजिटिव है अगर आप जितना लंबा बैठेंगे ठीक है जतना आप अपने फेपड़ों को फुला के रखेंगे उतना ही जल्दी इंप्रूव हो जाएंगे ये एक बिलकुल अप लास्ट ह को इंप्रूव करने के लिए और साथी साथ जो मासपेशियां हैं फीक इन मस्के जरीये जिसे हम चारे काम अपने करते हैं उस मासल को के फंक्षंस को मैंटेन रखने के लिए और मसल छती ग्रस्ट हो जाती हैं उनमें एक तरह एक का भोलते हैं हम लोग तो मसल का डेगरेश को उस गिरावट को प्रिवेंट करने के लिए उसो कम करने के लिए हाई प्रोटीन बहुत अप्योगी है बहुत सारी रिसरच में यह आ गया है हम तो क्रिटिकली पेशिंट्स मैनेज करते हैं तो हम हाई प्रोटीन देते ही हैं लेकिन वैसे भी अगर आप माइल्ड तु उससे उपलब्ध है इसके लावा मान दीजे कि आप कमर्शल पौडर नहीं ले पा रहा हैं तो भी आप एग वाइट ले सकते हैं अगर आप नॉन वेजिटेरियन एगेटेरियन हैं तो आप एग ले सकते हैं लेकिन उसका वाइट उसमें अल्बूमें जादा होता है या आ वाइस्टी रहेगा कि हम अगर अगर प्रोटीन पौडर लें शुगरेटेर इसको मेंटेन लखें अपने तो उससे आपका जो है reminds तर्के सिद्ध का का यहुंद का की मेंटेंड यह हैं आपकी मेंटेन उसमें हैं तो उनकी ताकत कोई कमी निया आएगी जिससे कि आप सारी जो lungs की exercise हैं और mobilization therapy वगरा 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 वो करद पाएंगे और आपको कमजोरी बिलकुल नहीं लगेगी ठीक है आप अपना खयाल लखें घर पे और saturation की monitoring करते रहें अगर आप covid positive हैं तो saturation को monitor करना बहुत जरूरी है किसी एक doctor के संपर्थ में रहें जो corona के बारे में जानता ह जो latest जिलाज है और बिलकुल नहीं घब रहें अपने doctor की सलामाने I wish you good luck बहुत बहुत शुक्रिया